Hello friend, success mirror में आपका स्वागत है। मेरा नाम है नितिन गुप्ता और आज का हमारा topic रहेगा RANSOMWARE virus से रिलेटेड। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हो कि इस समय जो Current topic चल रहा है वो इसी से रिलेटेड चल रहा है, RANSOMWARE virus. ठीक है, क्योंकि बहुत से पर्सन्स का DMRC SCITO का interview है, उसके बाद CRA का भी interview होगा, ठीक है, SSC CGL के भी एग्ज़ाम है उसके, और अभी करंट में SBI PO, Dena bank, BOB, ठीक है, तो काफ़ी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। ठीक है, तो ये topic बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इस topic से 101% एक से दो क्वेश्चंस आने ही आने हैं। ठीक है, और क्योंकि ये करंट का topic है इसलिए आपको पता होना चाहिए कि बेसिकली ये वायरस है क्या। ठीक है, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता है, ठीक है, तो आप किसी भी interview या किसी भी चीज़ में, आप किसी भी कंपटीशन एग्जामिनेशन में पेपर देंगे तो आप इसका रिप्लाई नहीं दे पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं इसको। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जैसे हमारा पहला जो हेडलाइन है वो है RANSOMWARE is virus और वार्निंग, क्योंकि ये बेसिकली एक तरीके का मालवेयर वायरस तो है ही है, ठीक है, लेकिन ये एक संकेत है सभी लोगों के लिए, ठीक है, सभी कंट्रीज़ के लिए कि आपको आगे अपनी स्ट्रेटजी क्या बना के रखनी है जिससे कि आपको इस तरीके से कोई आगे दिक्कत ना आए। देखते हैं क्या होता है। What is ransomware. देखिए, RANSOMWARE को अगर दो भागों में तोड़ा जाए तो जो रैंसम पार्ट होता है इसका मतलब ही होता है फ्रॉती, ठीक है, तो फ्रॉती से रिलेटेड वेयर, ठीक है, तो इस तरीके से RANSOMWARE बनता है। ये बेसिकली इस एक क्या है, मालवेयर है। ठीक है, तो मालवेयर क्या होता है, एक तरीके का कंप्यूटर वायरस ही होता है। ठीक है, जो आपको क्या करता है, पर्सन्स के जितने भी असेस होते हैं कंप्यूटर पे जितना भी वर्क करता है वो उसको ब्लॉक कर देता है। ठीक है, ransomware is sophisticated piece of malware that blocks the victim's access to his or her files and the only way to regain access to file to pay ransom. ठीक है, तो फिरौती देने के बाद ही पर्सन्स वहाँ से एक की जनरेट होके देते हैं। ठीक है, उसी के बाद ही वो अपनी फाइल को असेस कर पाता है। ठीक है, यहाँ पे दो तरीके के RANSOMWARE हैं, ठीक है, सर्कुलेशन में एक होता है इंक्रिप्टर, ठीक है, और एक होता है लॉकर्स। ठीक है, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, आप इतना समझ लीजिए। इंक्रिप्टर्स में क्या होता है कि इसमें एक encryption algorithm, advance encryption algorithm work की जाती है, जिससे आपका डेटा क्या हो जाता है, इंक्रिप्ट कर दिया जाता है, और जब तक उसकी की आपको नहीं प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, तब तक वो डिक्रिप्ट नहीं हो पाएगा। जैसा कि आप देखते हैं कि जब कुछ PDF फाइलें ऐसी होती हैं या कुछ WinRAR files ऐसी होती हैं जिसमें आप अगर जब तक की नहीं डालेंगे, ठीक है, तब तक वो वर्क नहीं करेंगी। तो ये इंक्रिप्टर टाइप का इसी तरीके का है। ठीक है, और दूसरा आता है इसमें जो एग्जांपल होता है क्रिप्टो लॉकर, लॉकी, ठीक है, क्रिप्टो वॉल एंड मोर।
लॉकर्स की बात करें तो which lock the victim out of the operating system, ठीक है। ये क्या करता है, पूरे के पूरे जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसी को लॉक कर देता है, ठीक है। Making it impossible to access the desktop and any apps of file, ठीक है। तो ये सबसे बहुत ही ज़्यादा खतरनाक वायरस होता है जो करंटली इस समय चल रहा है, ठीक है। पर्सन्स ये बेसिकली कहाँ कहाँ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, जहाँ पर पर्सन्स की पुरानी विंडो पड़ी हुई है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट ने जिन विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के अपडेट्स देना बंद कर दिए हैं वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम आई है इस चीज़ से रिलेटेड, ठीक है। Some locker version infect the master boot record, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि अगर मास्टर बूट रिकॉर्ड अगर मतलब कि इन्फेक्ट कर दिया गया तो उसके बाद आप चाहे कुछ भी कर लीजिए, ठीक है, आपका उसे कहते हैं वर्क नहीं करेगा। The MBR is section of a PC's hard drive which enable the operating system to boot up, ठीक है। तो आपका सिस्टम पूरी तरह से फेल हो जाएगा, आप चाहे कुछ भी कर लें फिर कोई वो उसका कोई तरीका नहीं बचेगा, ठीक है। तो ये वायरस इस समय 150 अराउंड कंट्रीज़ को इन्फेक्ट कर रहा है, ठीक है। और लगभग लगभग एक सर्वे के अनुसार जो इस पर जो मतलब कि पे कर रहे हैं पर्सन, ठीक है, जो इस पर पूरा साइबर अटैक का खर्चा बैठेगा वो लगभग $4 बिलियन के आसपास बैठेगा, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं। Crypto ransom and encryptor are usually known the most widespread ones and also subject of this article. The cyber security community agrees that this is the most prominent and worrisome, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक और साइबर थ्रेट है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार ऐसा हुआ है। पहला क्या था कि पहले जो इसके हैकर्स थे, ठीक है, उन्होंने केवल कुछ ही जगह पर कुछ ही कंट्रीज़ पे इसको अप्लाई किया था, लेकिन अब ये कुछ बड़े अमाउंट में आया है, ठीक है। तो बेसिकली ये किस तरीके से आता है, ये देखिए कुछ इस तरीके से रहता है, कुछ इस तरीके की इमेज बन जाती है, ठीक है। कुछ इस तरीके से कि जैसे सिस्टम ऑन होता है तो इस तरीके से बना हुआ आ जाता है, ठीक है। और एक सेकेंड, हाँ, इस तरीके से बना हुआ आ जाता है, ठीक है। और पर्सन्स को सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है कि ये आपका बिटकॉइन है, ठीक है, आप हमारे उस पर $300 दे दीजिए या 600, जो भी उनकी हैकर्स की जो डिमांड होती है, ठीक है, उससे रिलेटेड ये रहता है। यहाँ पे टाइमर चलता रहता है जो ये बताता है कि आपके पास केवल इतना ही टाइम है, अगर आपने पेमेंट इस टाइम में नहीं दिया, ठीक है, तो उस कंडीशंस में हमारी जो डिमांड है वो बढ़ जाएगी। और अगर ये टाइम और चलता रहता है जो बताता है कि आपने अगर नहीं दिया तो आपकी जो फाइल्स हैं वो सब गायब हो जाएंगी, लॉस्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ होता है RANSOMWARE virus का।
अब देख लेते हैं इसमें क्या क्या चीज़ है। देखिए, सबसे पहले जो ये आया था RANSOMWare virus, वो रशिया के अंदर आया था, ठीक है, सन 2013 में, ठीक है, इस तरीके जून 2013 में, ठीक है। और इसका जो रिलीज़ किया था वो मैक कैफ़े ने रिलीज़ किया था कि इस तरीके का कोई वायरस आया हुआ है, ठीक है। और इसी से related 2.5 lakh unique sample of ransomware in the first quarter of 2013। McAfee ने ही ये बताया था कि ये इसे कहते हैं RANSOMWare एक वायरस है, ठीक है, और उसे कहते हैं जो काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है रशिया में, ठीक है, इसी ने ही सबको बताया था। अब बात करते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये एक तरीके का मालिशियस सॉफ्टवेयर है, ठीक है। क्रिप्टो, इसमें जो टेक्निक यूज़ होती है वो क्रिप्टो बायोलॉजी होती है यूज़, ठीक है। आपको इतना डीप में नहीं जाना है, आपको जस्ट ऊपर ऊपर का रिव्यू पढ़ना है जो आपके हर जगह वैल्यूएबल रहे, ठीक है। सिंपल RANSOMWARE virus के बारे में बात करें, simple ransomware the lock the system, it is the way you will not difficult to, मतलब you will not access your computer system, ठीक है। आप इस तरीके से समझ लीजिए। इसमें जो मालवेयर जो यूज़ होता है बहुत ही high technique encryption techniques use की जाती है, जो बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोफाइल की रहती है, इसे हर कोई डिक्रिप्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। आपने इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन सुना होगा तो ये इसी से रिलेटेड होता है, ठीक है। ये बेसिकली क्या करता है कि आपके फाइल्स जो दूसरी फाइल्स होती हैं, ठीक है, आप पहले उस फाइल्स में के साथ मिलके आता है। आप जब भी कोई फाइल्स डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है, आपको दिखता है जैसे आप मोबाइल्स में कि आप इस फाइल को डाउनलोड कर लीजिए, अन्यथा आपके मोबाइल का जो वायरस है, ठीक है, वो आपके मोबाइल को ख़राब कर देगा, तो आप फटाफट उसको कर लेते हैं, ठीक है। तो वो ख़राब वैसे तो नहीं करता, लेकिन जब आपने उस फाइल को डाउनलोड कर लिया, इंस्टॉल कर लिया, तो उस कंडीशन के बाद फिर वो वायरस उसके अंदर एंटर कर जाता है और फिर उसके बाद आपका फ़ोन ख़राब होना शुरू हो जाता है, ठीक है, या आपका लैपटॉप ख़राब होना शुरू हो जाता है। मालवेयर समझ लीजिए, मालवेयर क्या होता है, ठीक है। It is the abbreviation meaning malicious software. This is software that is specifically design to gain access और damage a computer without the knowledge of the owner, ठीक है। पता ही नहीं चलता पर्सन्स को कि उसके जो कंप्यूटर है, लैपटॉप है या फाइल है वो डैमेज हो रही है, ठीक है। जब भी कंप्यूटर डैमेज की बात की जाए तो उसका मतलब होता है कि जो उसकी हार्ड डिस्क है, ठीक है, उसकी बात हो रही है। There are various type of malware including spyware, keylogger, true virus, worms, ठीक है, ये काफ़ी तरीके के होते हैं, ठीक है, लेकिन RANSOMWARE कुछ ज़्यादा ही हाई प्रोफाइल्स का वायरस है। अब बात करते हैं टॉप RANSOMWARE क्या कौन कौन से होते हैं। देखिए, जब इसमें जो होता है Win32 server, ठीक है, Win32 Locky, Spora, Hydracrypt, Kittony, Tirak, ठीक है, ट्रॉललेस, ठीक है। ये क्या होता है, इस तरीके के वायरस RANSOMWARE virus के अंदर कैटेगरीज में आते हैं। अब बात करते हैं कि RANSOMWARE virus करता क्या है, ठीक है। ये बेसिकली आपके जो कंप्यूटर होता है, ठीक है, उसको prevent you from accessing window, ठीक है, आप असेस नहीं कर पाएंगे, आपकी फ़ाइल को इंक्रिप्ट कर दिया जाएगा जिससे कि आप नहीं खोल पाएंगे उस फाइल को। Stop certain apps from running, ठीक है, आपके कुछ ऐप्स को रोक दिया जाएगा जिसको वजह से आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, लाइक your web browser, ठीक है। तो इसे जब ऑन कैसे किया जाए कि बेसिकली जब हैकर्स को उसका जो अमाउंट जो वो मांगता है वो अमाउंट दे दिया जाता है, तो उसके बाद ही ये ऑन आप डिक्रिप्ट कर पाते हैं। आज जैसा कि इंडिया के अंदर चल रहा है कि देखिए तिरुपति टेम्पल, ठीक है, मोस्टली ये आंध्र प्रदेश में ज़्यादा इफेक्ट किया है, ठीक है। तिरुपति टेम्पल्स भी इसके अंदर में आया है। अगर ग्लोबली हम देखा जाए तो काफ़ी ये हाई प्रोफाइल में रहा है, ठीक है। और अभी ये इसका स्टार्टिंग फेज माना जा रहा है, माना ये भी जा रहा है कि जो आपकी बार जो ये सिस्टम पे आया है, कंप्यूटर सिस्टम्स पे आया है, अब की बार ये स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है कि फ़ोन्स के अंदर भी ये वायरस आ जाए, ठीक है। ऑपरेशन ऑफ RANSOMWARE ये कैसे वर्क करता है, देखिए पहले क्या है कि ये इम्प्लीमेंट कहाँ से हुआ, ठीक है। ये file encrypted ransomware was invented and implemented by Young and Yung, Columbia University, ठीक है, and was presented at 1990 IEEE Security and Privacy Conference. It is called crypto viral extortion, ठीक है, ये क्रिप्टो वायरल एक्सटॉर्शन इसको बोला जाता है, ठीक है। तो यहीं से कोलंबिया यूनिवर्सिटी से ही इसके बारे में पता चला, ठीक है। Ransomware attacks are typically carried out using a Trojan entering a system through, for example a downloaded file, और ये मैंने आपको बता ही दिया। It has the following three round phase, ठीक है, तीन तरीके के राउंड होते हैं। पहला होता है अटैकर टू विक्टिम, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो हैकर्स होता है वो क्या होता है पब्लिकली उसे कहते हैं की जनरेट करके रखता है, ठीक है। जब भी आप किसी फाइल्स को डाउनलोड करते हैं उसके अंदर पहले से दो कीज़ होती हैं, ठीक है, इंक्रिप्शन के लिए यूज़ होती हैं जो, ठीक है। तो वो फाइल जब आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं तो उस कंडीशंस में क्या होता है, आपकी उसकी जो इंक्रिप्शन की की है, ठीक है, वो आपके उसमें सिस्टम में आ जाती है और आपके जितनी फाइल्स हैं उनको इंक्रिप्ट कर देती है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, विक्टिम टू अटैकर्स। फिर विक्टिम्स क्या होता है, विक्टिम्स कहता है कि इंस्टॉल कर दिया उसने विक्टिम्स ने, ठीक है, अटैकर्स से फिर कैसे डील किया जाए, कैसे डिक्रिप्ट की जाए, ठीक है, वो उस की को तलाशता है। उसके बाद क्या होता है, अटैक मतलब उसके बाद क्या होता है, जब ये चीज़ हो जाता है तो उसके बाद जो अटैकर्स होता है उसको जब तक पेमेंट नहीं मिल जाता है तब तक वो उसकी एसिमेट्रिक साइफर टेक्स्ट की होती है उसको वो प्रोवाइड नहीं कराता है पर्सन्स को, विक्टिम को, ठीक है। तो जब तक उसको पेमेंट नहीं मिलता है तब तक पर्सन्स को की नहीं मिलती है। और उसके बाद थर्ड फेज होता है अटैकर टू विक्टिम, जिसके बाद जब उसको पेमेंट मिल जाता है अटैकर्स को तो वो विक्टिम को उसकी सिमेट्रिक की दे देता है। एक बात को ध्यान रखना है कि भाई की मिल गई तो ये सभी के लिए वैलिड हो, ऐसा नहीं है। जैसा कि आप देखते हैं कि की जनरेटर्स आता है, आपने देखा भी होगा जब कोई क्रैक वगैरह आप डाउनलोड करते हैं तो कोशिश करते हैं कि की जनरेटर्स को यूज़ किया जाए, लेकिन पॉसिबल ही नहीं होता है। या अगर आप किसी उसमें देखते हैं तो देखते हैं अलग अलग कीज़ जनरेट होती रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से हर पर्सन्स के लिए एक की जनरेट होती है, दूसरे पर्सन्स के लिए वो अलग की जनरेट आपको दी जाएगी, तभी आप दूसरे सिस्टम पे उसको ऑन कर पाएंगे। How to protect from ransomware, ठीक है, इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट ने भी गाइडलाइंस शुरू की है, ठीक है। Malware protection centre, a widespread ransomware attack WannaCrypt target out of date Windows device given the seven, ठीक है। ये विंडो पहले ही बता दिया इसने कि आपकी जो out of date Windows services devices हैं उसको आप अपग्रेड कीजिए, ठीक है, या अपडेट कीजिए। अगर विंडोज़ की वो दे रही है प्रोफाइल तो अपडेट्स दे रही है तो अगर आपका अभी भी विंडो XP चल रहा है, ठीक है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the India's में आप देखते ही होंगे कि कंपनीज़ में या गवर्नमेंट प्रोफाइल्स में विंडो XP ही वर्क कर रहा है, तो उस कंडीशंस में क्या है कि विंडो XP का 2014 से ही अपडेट्स देना बंद कर दिया था माइक्रोसॉफ्ट में, तो हैकर्स ने इसी पे ही अटैक किया मोस्टली, ठीक है। और आंध्र प्रदेश पे जो मोस्टली बड़े बड़े उस पर फर्म्स पे अटैक किया है वो इसी रीज़न से ही अटैक हुआ है, ठीक है। और इस बार ये थोड़ा सा कम फेस में है, लेकिन RANSOMWARE virus के जो हैकर्स हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं कि जो विंडो की माइक्रोसॉफ्ट की जो विंडो 10 है, ठीक है, जो हाई प्रोफाइल उसे क्या OS है, उसको वो क्रैक कर सकें, उस पर भी वो RANSOMWARE virus को ला सकें। इसका दूसरा मैटर क्या है प्रोटेक्शंस के, आपको अपने लैपटॉप पे डेस्कटॉप पे एंटीवायरस अपडेट करना होगा, ठीक है, विंडो डिफेंडर होना चाहिए। और अगर तीसरा तरीका होता है बैकअप डिस्क, ठीक है, आप अगर पहले से बैकअप बना के रखते हैं तो RANSOMWARE virus आने की वजह से आपका जो सिस्टम बंद हो जाता है, उस कंडीशन में आप अपने सिस्टम को फॉरवर्ड मार के बैकअप डिस्क के थ्रू फिर से अपने सिस्टम को वर्क करा सकते हैं। इंडिया की एक्टिविटीज़ क्या रही है, ठीक है, स्टॉप RANSOMWARE के लिए इंडिया ने इसको बहुत गंभीरता से लिया है और डिजिटल सिक्योरिटी एजेंसी CERT, ठीक है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम को ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है और यूज़र्स को उसे कहते हैं एडवाइस किया है कि उसे कहते हैं कोई भी इस तरीका वाईफाई वगैरह यूज़ करते हैं पर्सन जो मतलब कि अनऑर्गेनाइज होते हैं उस तरीके के यूज़ ना करें, and organise to apply patch to Windows, ठीक है। और उन्होंने एडवाइस जनरेट किया है कि विंडो के जितने भी अपडेट्स हैं उसको अपडेट कर लीजिए।
इसके लिए एजेंसी एग्जीक्यूटिव बनाए गए हैं संजय वर्गो, ठीक है। पेरेंट डिपार्टमेंट अगर पूछा जाए कि CERT किसके अंडर में आती है, ये आती है आपकी Ministry of Electronics and Technology. इसका जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली। ये है संजय वर्ग, ठीक है। कीपिंग क्लोज वॉच, इनकी नज़र है इस चीज़ पे, ठीक है। To shield the country CERT in alert banks, power utility, railways and other critical infrastructure provided through emails and phone calls, ठीक है। ये संजय बल ने बोला है। और ये आपकी it is raising capacity and planning to launch sectoral CERTs for financial, power and telecom sectors, ठीक है। क्योंकि अगर कोई भी फाइल हैक हो जाती है तो उस कंडीशन में सारा डेटा उसे कहते हैं जो हैकर्स होता है उनके पास आ जाता है। और अगर मान लीजिए किसी बैंक को अगर उसमें वायरस आ गया तो आपके अकाउंट से कब पैसा चला जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा और उस कंडीशन में बैंक भी कुछ नहीं कर पाएगी। तो ये बहुत ही हाई प्रोफाइल वायरस है, ठीक है। कोशिश ये कीजिएगा कि कोई अगर आपको अपने सिस्टम को सही रखना है तो अपने विंडो को अपडेट्स, ठीक है, एंटीवायरस आपके लैपटॉप में इंस्टॉल्ड होना चाहिए। वैसे तो ये नॉर्मली पर्सन्स के लैपटॉप में नहीं आया है, ठीक है, क्योंकि पर्सन्स को उधर हैकर्स को फ़ायदा भी नहीं होगा, जैसे हम लोगों के पर्सन्स होते हैं, ठीक है, पर्सन अपने उसके लिए यूज़ करते हैं, तो उस कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी आप अलर्ट रहिए। Okay friend, thank you. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी हो या दूसरे सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, क्योंकि आपको तभी हमारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। Okay friend, thank you.